नमस्कार दोस्तों गिल्यास कीचन में आपका स्वागत है आज मैंने बनाई है बंडारे वारे आलू की सब्जी जब भी हम बंडारे में जाते हैं वहां के आलू की सब्जी खाने में बहुत ही यहादा जबरदर्स लगती है लेकिन वो टेस्ट नहीं आता जब हम घर पे बना तो मैंने चार चम्मच धही ली है दही को अच्छे रंग से हम फेट लेंगे अब धही में हम डाल देंगे एक चम्मच धनिया पाउडर दो चम्मच कस्मीरी मिर्ज और आधा चम्मच हल्दी पाउडर अब इसका हम बड़ी असवा पेस्ट बना लेंगे देखिए पेस्ट बन का विकुल तयार है खड़े मसालों मैंने लिया है एक तेजपत्ता एक चम्मच जीरा आधा चम्मच साबु धनिया दो टुकड़े दालचीनी के तीन लॉंग पांच से छे काली मिर्ज और एक बड़ी लाइची हमने पांच बड़े चम्मच तेल का अस् अच्छी तरह से चटक देजिए आधा छोटा चम्मच हींग हींग पक जाए तो डालेंगे हम तीन बड़े टमाटर जो हमने बारी काट लिये हैं टमाटर के तुरंद बाद हमने स्वाद के नुशा नमग डाल दिया है जिससे कि हमारा टमाटर अच्छी तरह से गल जाए अ हम इस मसाले को डालेंगे अब सभी मसालों को हम टमाटर के साथ अच्छे से मिक्स कर लेंगे तो इसमें डाल देंगे दो चम्मच कसूरी मेथी अब हम मसाले को अच्छी रंग से पका लेंगे जब तक कि वह तेल न छोड़ दे यहां पर जब हमारा मसाला पक गया तब हमने यूबलेवे आलू डाल दिये हैं, आलू को मैंने हाश से मेश किया है, मैंने 5 उबलेवे आलू लिए हैं, आलू को आप 2-3 मेर तक मसाले के साथ अच्छे डंग से भूने, क्योंकि तभी इसमें अच्छा फ्लेवर आएगा, अक्सर हम यह गलती करते हैं, पानी पहले मिला दे और जब भी पानी मिलाए हमेशा गरम पानी मिलाए देखिए दो से तीन मिनट तक मैंने आलूओं को मसाले के साथ अच्छे डंग से भून लिया है तो अब मैं इसमें पानी डालूंगी मैंने सब्जी में डेड़ कप पाएं डाला है अब मीडियम हीट में हम 5-6 मिनट तक सब्जी को उबा लेंगे ये देखिए सब्जी के ऊपर ओयल के लेर आ गई है तो इससे हमें पता चलता है कि हमाई सब्जी बर्द कर विक्रू तेयार है अब इसमें हम हरी मिर्च नाल देंगे कची कची हरी मिर्च का फ्लेवर बहुत ही अच्छा आता है तो अब हम सब्जी में डाल देंगे हरा धनिया तो लीजिए हमारी भंधारे वारे आलू की सब्जी बन कर विक्षन तयार हैं अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई उसे लाइक करें और मेरी चैनल को सब्सक्राइब करें धन्यवाद